दिखावा वो नहीं जो आप दिखाते हैं, दिखावा तो वो होता है जो बिना आपके दिखाए लोग देख जाते हैं। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आपके सामने हाजिर हूं एक नए मुद्दे, एक नए टॉपिक के साथ। दोस्तों आज का टॉपिक है सर presentation skill पे वीडियो बनाइए। जरूर आपने कहा और मैं ना बनाऊं, ऐसा नहीं हो सकता दोस्तों, आपका सवाल ही मेरी वीडियो का कारण है। बने रहिएगा मेरे साथ। आज देने वाला हूं ऐसी कौन सी चीजें हैं, कौन से पॉइंट्स हैं, कैसे दे एक बढ़िया प्रेजेंटेशन, एक बढ़िया presentation skill कैसे अपने अंदर जगा सकते हैं, इन सभी बातों पे आज बना रहा हूं वीडियो। बने रहिएगा मेरे साथ, इस वीडियो में देने वाला हूं बेहतरीन पॉइंट्स आपको इन चीजों के लिए। दोस्तों प्रेजेंटेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, चाहे अपनी स्किल को दिखाना हो, चाहे अपनी पर्सनालिटी को। मे भी कई बार हमको अपनी प्रोडक्ट को भी प्रेजेंट करना पड़ता है, क्योंकि जो दिखता है वही मार्केट में बिकता है, ये तो आप भी जानते हैं। इसीलिए आज देने वाला हूं कुछ बेहतरीन पॉइंट जो कि आपकी presentation skills को, साथ में आपकी प्रेजेंटेशन टेक्निक को बहुत अच्छे से इंप्लीमेंट कर देगा। वैसे तो आपको बहुत सारे पॉइंट्स पता होंगे, जैसे कि काफी लोगों से सुना होगा आपने कि अगर आपको बढ़िया प्रेजेंटेशन देनी है तो आपका कंटेंट बढ़िया होना चाहिए, आपका आई कांटेक्ट होना चाहिए, आपका बॉडी लैंग्वेज, आपका ड्रेसिंग सेंस, हेयर स्टाइल, ये सब परफेक्ट होना चाहिए। ये सब तो आपको पता है, लेकिन इसके अलावा आज कुछ बताने वाला हूं जो शायद आपको ना पता हो या फिर जिस पर कभी शायद आपका ध्यान ना गया हो, जो कि कहीं ना कहीं एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपकी presentation skills पे या फिर आपके प्रेजेंटेशन पे, क्योंकि कहीं ना कहीं ये प्रेजेंटेशन आप खुद के लिए नहीं देते, आपके सामने जो बैठे हैं आप अपने व्यूअर्स के लिए देते हैं। जैसे कि मैं लगातार वीडियो डाल रहा हूं आप लोगों के लिए, आपने जो रिक्वायरमेंट की है, आपकी जो डिमांड है, मैं उस पर काम करता हूं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तभी तो आप लाइक करते हैं, इसीलिए आपका प्रेजेंटेशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है आपके व्यूअर्स के लिए। तो ये जरूरी है कि आप अपने व्यूअर्स को सबसे पहले समझें, जैसा देश वैसा भेष। दोस्तों ये पॉइंट अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट है। कई बार क्या होता है कि हमें डिफरेंट डिफरेंट लोग, पर्सनालिटीज के पास अलग अलग प्रेजेंटेशंस देने पड़ते हैं, कई बार बिजनेस से रिलेटेड, कई बार जॉब से related, may be X Y Z. लेकिन आपको क्या करना होगा, आपको हमेशा अपने दिमाग में एक बात याद रखनी होगी, जैसा देश है वैसा भेष होना चाहिए। मतलब अगर वहां पे नॉर्मल लोग बैठे हैं, नॉर्मल ड्रेसिंग सेंस में बैठे हैं और आप एकदम बना चढ़ा के जा रहे हैं, तो उनको कुछ डिफरेंट फील आती है। तो कुछ डिफरेंट नहीं करना है, उनके बीच मिलने के लिए, उनको अपनी बातें कानों तक नहीं उनके दिल तक पहुंचाने के लिए आपको उन जैसा दिखना पड़ेगा। इसीलिए तो मैंने बोला जैसा देश वैसा भेष। अगर वहां पे नॉर्मल लोग हैं, काफी ज्यादा एजेड लोग हैं, तो आपको एजेड बातें करनी पड़ेगी, आपके एग्जाम्पल्स एजेड होने चाहिए, आपके एग्जाम्पल पावरफुल होने चाहिए। यंग पर्सन है तो आपके एग्जाम्पल्स, आपकी बातें थोड़ी सी यंग टाइप की होनी चाहिए, मॉडर्न टाइप की होना चाहिए। तो डिपेंड ऑन जैसा देश वैसा भेष, जैसे लोग होंगे आपके सेशन में, आपके प्रेजेंटेशन में, उसका बहुत इंपॉर्टेंट ध्यान रखिएगा कि आपका व्यूअर कौन है। मुझे पता है मेरा व्यूअर अठारह टू पैंतीस है, इसलिए मैं यंग वीडियो डालता हूं, एनर्जेटिक डालता हूं।
क्योंकि आपको एनर्जी पसंद आती है दोस्तों, ये मुझे पता है। ऐसे ही आपको भी समझना पड़ेगा कि आपका व्यूअर कैसा है, थोड़ा धार्मिक है, ट्रेडिशनल है, मॉडर्न है, कैसा है, ये आपको समझना पड़ेगा। ये पहला पॉइंट था। दूसरा पॉइंट की बात कर रहा हूं दोस्तों, मेरा दूसरा और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हर एज का अलग प्यार, हर एज का अलग व्यवहार। समझिएगा इस पॉइंट को, बहुत इंपॉर्टेंट है। कई बार हम अपनी प्रेजेंटेशन के चक्कर में ये भूल जाते हैं कि हमारे सामने बैठे कौन लोग हैं। क्या वो अठारह इयर्स के यंगस्टर हैं, क्या वो पैंतालीस ईयर के ओल्डर हैं, या फिर वो बहुत ज्यादा पुराने लोग हैं, मतलब साठ सत्तर एज के हैं। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि अगर आप प्रेजेंटेशन दे रहे हैं, अगर आप एक सब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रेजेंटेशन दे रहे हैं या फिर आप एक टॉपिक ओरिएंटेड दे रहे हैं, तो आपका टॉपिक उनके करंट एज से रिलेट करना चाहिए। आपका एग्जाम्पल, अगर आप सेवेंटी इयर्स में जाकर किसी ऐसे एग्जाम्पल का मॉडर्न एग्जाम्पल दे रहे हैं तो वो कहीं ना कहीं उनसे रिलेट नहीं कर पाता। तो ये आपको समझना होगा कि आप किस एज पे प्रेजेंटेशन देने जा रहे हैं या फिर आपका व्यूअर कौन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इसलिए ध्यान रखिएगा कि हर एज का अलग प्यार होता है और हर एज के साथ अलग तरीके की डीलिंग होती है। तीसरे पॉइंट की बात करूंगा दोस्तों। दोस्तों एक प्रेजेंटेशन देने वाले की और एक प्रेजेंटेशन की सबसे अच्छी खासियत क्या होनी चाहिए कि वो अपने व्यूअर्स के सपनों में घुस जाए। जी हाँ, सही समझ रहे हैं आप। आपको एंटर करना होगा अपने व्यूअर्स के सपनों में, या फिर आपकी प्रेजेंटेशन में उनको उनका भविष्य दिखना चाहिए, उनको उनकी इमोशनल फीलिंग्स दिखनी चाहिए। अगर आपके प्रोडक्ट, आपकी प्रेजेंटेशन, आपकी टेक्निक्स, आपकी बातों से आपका व्यूअर अपना भविष्य देख पाता है, अपनी फीलिंग को आपके साथ रिलेट कर पाता है, आपके साथ अपना फ्यूचर समझ पाता है, तो जरूर वो आपकी प्रेजेंटेशन से नजरें नहीं हटाएगा। वो आपकी प्रेजेंटेशन पे, आपके एक्सप्लेनेशन पे, आपकी चीजों पे बहुत गौर से ध्यान देगा और ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको पता है ना कि व्यूअर्स की कीमत क्या होती है। दोस्तों मेरा फोर्थ पॉइंट, जैसा कि मैंने आपको बोला था, वो बहुत इंपॉर्टेंट है और वो ये है कि मेरी वीडियो पूरी तरीके से देखने के लिए, आपके इस वीडियो में बने रहने के लिए और तीनों पॉइंट्स पे अपनी नजरें गड़ाकर उनको इंप्लीमेंटेशन करने के लिए हाथ जोड़कर तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद आपका। वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करके मेरा उत्साह बढ़ाते रहने के लिए और अपने सवालों को कमेंट बॉक्स में डालने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।